नमस्कार दोस्तों, welcome to Aarambh education empowering aspirants. देखिए, ADO का जो पद अभी आने वाला है, इसकी संभावना जो जताई जा रही है, उससे संबंध में बहुत सारे स्टूडेंट्स में बहुत सारे डाउट्स हैं कि ये जो अब जो पोस्ट आएगा वो कितना, कुल कितना पद आएगा, अगर आएगा तो कितने नंबर का होगा, डेढ़ सौ नंबर का होगा कि सौ नंबर का होगा, सिलेबस में क्या बदलाव होंगे। इसके अलावा PGDRD वालों को जो पंद्रह नंबर का पिछले बार बोनस दिया गया था वो इस बार भी क्या दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, तो और जो पुराना पुरानी जो योजनाएं थी वो काम आएंगी या नहीं आएंगी। काफ़ी सारे जो डाउट्स हैं स्टूडेंट्स के, काफ़ी सारी जो दुविधाएं हैं उस वो मैसेजेस के माध्यम से, फ़ोन कॉल के माध्यम से आ रही हैं सामने। तो मैंने ये डिसाइड किया कि इसका एक वीडियो में सारी दुविधाओं को क्लियर कर दिया जाए और एक ही वीडियो में मैं आप सबको इन सारी डाउट्स को क्लियर कर दूंगा आपके। तो आज का वीडियो मैं इसी के लिए बना रहा हूँ, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, ये सारे डाउट आपके एक वीडियो में क्लियर हो जाएंगे आज, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, टेलीग्राम जरूर चैनल जरूर ज्वाइन करिएगा, इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स रहेंगे आपको telegram channel पे मेरे द्वारा दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो हम लोग। तो ADO 2024 जो अभी आएगा उसमें सबसे पहला क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, कितने पदों पर भर्ती होगी। तो ये अनुमान लगाया जा रहा है विभाग के द्वारा जो जानकारी मिली है उसके आधार पे मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत जल्दी में मैं वीडियो नहीं बनाना, मैंने नहीं बनाया, उसी लिए नहीं बनाया क्योंकि मैं थोड़ा सा कंफर्म हो जाना चाहता था विभाग के साइड से भी कि ये चीज़ें आई, ये चीज़ें सही हैं कि नहीं हैं। तो विभाग के द्वारा जो जानकारी मिली है उसके आधार पे लगभग 200 के आसपास एक्सपेक्टेड है ना, मैं जो भी चीज़ें बता रहा हूँ अनुमानित है, इससे ज़्यादा भी थोड़ा बहुत हो सकता है, इससे थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है। 200 के आसपास पदों के आने की जानकारी मिल रही है, ठीक है। तो 200 के आसपास पद आएंगे, थोड़ा बहुत ज़्यादा कम हो सकता है। दूसरा एक सवाल है, परीक्षा कितने अंकों की होगी। तो अब आप देख रहे हैं कि व्यापम जो है वो डेढ़ सौ नंबर का पेपर लेता था पहले, समय होता था तीन घंटे के आसपास का, लेकिन अब सारे पेपर व्यापम जो है वो डेढ़ सौ नंबर से कर रहा है सौ नंबर के, ठीक है। तो अब ये पेपर भी मैक्सिमम चांस है कि ये सौ नंबर का पेपर होगा, अब डेढ़ सौ नंबर का नहीं होगा, ठीक है। तो अब ये परीक्षा कितने अंकों की होगी, तो अब ये डेढ़ सौ नंबर का नहीं होगा, ये सौ नंबर का पेपर होगा, जैसे कि व्यापम सारे ले रहा है। विभाग के द्वारा जो जानकारी मिली उसके आधार पर विभाग ने जो मसौदा है वो तैयार कर लिया है, व्यापम जाएगा और व्यापम ये डिसाइड करता है, आयोग ये डिसाइड करता है कि पेपर कब स्लॉट खाली है, तो उसके आधार पर जो है पेपर का डेट दिया जाएगा। विभाग तय नहीं करता कि कब पेपर होगा, विभाग जो डेट है, जैसे आचार संहिता जब खत्म होगी, आचार संहिता खत्म होने के बाद व्यापम के पास जो स्लॉट रहेगा उसके आधार पे व्यापम जो है वो क्या करेगा, इसका भर्ती विज्ञापन जारी करेगा और उसके आधार पे परीक्षा लेगा। आचार संहिता एक से दो हफ्ते में मेरे ख्याल से अब कुछ दिन में खत्म हो जाएगी और आचार संहिता के बाद इसका नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको मिलेगा। तो 100 नंबर का पेपर होगा। अब सिलेबस में क्या बदलाव होगा, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है। तो सिलेबस में चेंजेस तो आएगा, क्यों? क्योंकि देखो पुरानी बहुत सारी योजनाएं जो चल रही हैं वो योजनाएं जो है वो बंद हो चुकी। खैर इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे हम लोग। तो सिलेबस में क्या बदलाव हो सकता है, अब आप देखिए नया सिलेबस के आधार पर किस तरीके का अनुमानित। अब ये मैं बता रहा हूं आपको एक्सपेक्टेड है। देखिए आपको ठोस इस बात को कि यही सिलेबस रहेगा कोई नहीं बता सकता आपको, खुद आयोग ये क्लियर नहीं बता रहा है कि ये सिलेबस रहेगा, लेकिन उन्होंने बताया ये कि जीएस का सब्जेक्ट इसमें ऐड किया जाएगा, जीएस का पोर्शन इसमें अब ऐड किया जाएगा, जो पहले के पोर्शन में केवल छत्तीसगढ़ और संविधान आता था, लेकिन अब इंडियन ज्योग्राफी भी आएगा, इकोनॉमिक्स भी आएगा और भी साइंस वगैरह कुछ कुछ चीज़ें जो है वो जीएस का सामान्य ज्ञान के अंतर्गत जो आती हैं वो चीज़ें जो है वो ऐड की जाएंगी। जो पहले पॉलिटी बस आता था उसमें, लेकिन अब पॉलिटी नहीं, इसके अलावा history, Indian history, Indian geography, economics, ये सारी चीज़ें भी अब ऐड की जाएगी जो सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आती हैं। केवल इतना ही बोला गया है। अब देखो क्या होगा। अब यहाँ पर 150 नंबर का आता था तो उसका रेशियो अलग तरीके से बटा था 100 नंबर के आधार पे। ये अनुमानित सिलेबस हो सकता है, इसके आसपास की चीज़ें रहेंगी। जैसे छत्तीसगढ़ जीएस लगभग 35 नंबर का हो सकता है, उसके बाद हिंदी 20 नंबर का, ग्रामीण विकास, आजीविका, पंचायती राज, ये एक पूरा ग्रुप था, ये तीनों मिला के अब 30 नंबर का, इसके मार्क्स कम किए जाएंगे क्योंकि जीएस का मार्क्स बढ़ेगा अब। और सामान्य ज्ञान, इन सब को इररिस्पेक्टिव होकर सामान्य ज्ञान 20 नंबर का। तो यहाँ पे आप देखो कि टोटल कितना हो गया, 35 और 20 कितना हो गया, तो 35, सॉरी ये 15 नंबर का है ना, 35 और ये 15 नंबर का, तो 35 और 15 हो गया 50, 50 20 70 और 70 और 30 कितना हुआ 100। तो ये टोटल नंबर होगा 100। तो इस तरीके से बांटा बांटा जाएगा, जीएस को 35, हिंदी 20, तीनों मिला के 30, सामान्य ज्ञान 15, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से होके 100 नंबर का ये सिलेबस बनेगा। अब आपको किस तरीके से यहाँ पे देखना चाहिए, यहाँ पे ग्रामीण विकास, आजीविका, पंचायती राज तीनों मिला के 30 नंबर का हो जाएगा। जीएस का पोर्शन सामान्य ज्ञान में Indian history, Indian geography, economics का पोर्शन है और बाकी सब चीज़ें वो जुड़ी जुड़ सकती हैं, ठीक। तो ये हो गया आपका सिलेबस में इस तरीके का बदलाव हो सकता है। पीजीडीआरडीए वालों को बोनस मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अब पहले जब 150 नंबर का पेपर होता था तो शुरुआत में जब नोटिफिकेशन जारी किया गया था तो उनको बोनस देने की बात नहीं कही गई थी। बाद में फिर जब उन्होंने आ, क्या बोलते हैं आवाज़ उठाई पीजीडीआरडीए वालों ने, तो उनको 15 नंबर बोनस दिया गया था सौ डेढ़ सौ नंबर में। लेकिन क्या 100 नंबर में भी 15 नंबर का बोनस दिया जाएगा? तो इसकी चांसेस कम है। इसके 15 नंबर के बोनस में कम किया जा सकता है, इसको 10 नंबर किया जा सकता है। अब 100 नंबर में भाई पंद्रह, डेढ़ सौ में 15 नंबर, 100 में 15 नंबर बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसके रेशियो निकालो ना आप, डेढ़ सौ में 15 नंबर मतलब कितना कितना परसेंट, तो 100 में 15 नंबर, उसके हिसाब से इसको कम या ज़्यादा किया जा सकता है। हो सकता है ये 10 नंबर के आसपास लिया जाए, ठीक। तो इसको कैसे दिया जाता है, आप इसका कैलकुलेशन को समझो। अब पीजीडीआरडीए वालों को मान लो जाए 100 नंबर का पेपर है, 100 नंबर का पेपर है, उसमें किसी बच्चे का आया 70 नंबर, सत्तर नंबर आया, तो सौ में सत्तर नंबर मतलब कितना परसेंट हुआ, सत्तर परसेंट। तो इसको पचासी के हिसाब से नॉर्मलाइज किया जाएगा। नोटिफिकेशन जो जारी हुआ था पिछले बार उसके हिसाब से जो बोला गया था, तो पचासी में पचासी के हिसाब से सबका नंबर को नॉर्मलाइज किया जाता है। तो पचासी में सत, सौ में सत्तर परसेंट आया सत्तर नंबर मतलब, तो पचासी में सत्तर परसेंट मतलब कितना हुआ उसका, तो ये आया 59.4 के अप्रॉक्स। आप निकाल के देखिएगा, तो पचासी के रिस्पेक्ट में सत्तर परसेंट देखा जाएगा वो 59.4 आता है। इस 59.4 में उसको 15 नंबर एक्स्ट्रा दिया जाएगा, तो उसका नंबर होता है चौहत्तर दशमलव पाँच। तो उसका नंबर कितना आएगा, चौहत्तर दशमलव पाँच। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट कितना आया सत्तर नंबर किसी का आया, सत्तर में पंद्रह नंबर जोड़ दिया जाएगा। पचासी के रिस्पेक्ट में उसका रेशियो निकाला जाएगा, सौ में सत्तर परसेंट है, इसका मतलब पचासी में कितना हुआ, पचासी का सत्तर परसेंट होता है फिफ्टी नाइन पॉइंट फोर, और उसमें पंद्रह नंबर दिया जाएगा। तो इस तरीके से सबका पचासी के हिसाब से नॉर्मलाइज किया जाएगा, उसमें पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो इस तरीके से कैलकुलेशन होगा पूरा। तो ये होगा आपका पीजीडीआरडी। अब मैं पंद्रह नंबर के हिसाब से बता रहा हूं ना, ये नंबर जो है इसमें कमी हो सकती है, ठीक। तो ये तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा कंफर्म एग्जैक्ट कि ये क्या हो रहा है, ठीक। तो ये आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया पीजीडीआरडी वालों को, लेकिन मिलेगा ये तय है, ये मिलेगा ये इन लोग को बोनस, ये ध्यान रखना आप, ठीक। अब पीजीडीआरडीए वाले को बोनस मिलेगा ऐसा बोल देते हैं तो क्या होता है कि जो स्टूडेंट के पास पीजीडीआरडी की डिग्री नहीं है, डिमोटिवेट हो जाते हैं, है ना। आप लिस्ट चेक करना, आपको सामने दिखा रहा होगा, पब्लिश हो रहा होगा यहाँ पे लिस्ट जो है वो पिछले बार का जो टॉप रैंक का लिस्ट 102 नंबर पे स्टूडेंट ने टॉप किया था, जो टॉपर था उसका 102 नंबर आया था, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ, तो शुरुआत में जिन लोगों ने टॉप किया था, रैंक चार को अगर छोड़ दो आप, तो शुरुआत के तीन लोगों को कोई बोनस नहीं मिला था, बिना बोनस के लोगों ने टॉप किया है। तो ज़्यादातर लोग सिलेक्शन हुए थे, कई सारे लोग सेलेक्ट हुए थे बिना बोनस के भी। तो बिना बोनस के भी सिलेक्शन होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता है, ठीक है। तो आपको डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है कि बिना बोनस नहीं मिलेगा तो हम लोग कैसे करेंगे। भाई बहुत से लोग पिछले बार का 2018 का आप ट्रैक रिकॉर्ड देखो, बहुत से लोग बिना बोनस के सेलेक्ट हुए हैं, तो आप क्यों नहीं हो सकते हैं। एक सौ दो नंबर टॉपर का गया था, तो अब अगर आप एक्सपेक्टेड डेढ़ सौ नंबर में कितना गया था टॉपर का, एक सौ दो नंबर। अभी आप कट ऑफ का अगर मतलब आप कट ऑफ आप, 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 आप नीचे करो तो जितने लोगों का सिलेक्शन हुआ था, मतलब पचासी नब्बे नंबर में भी सिलेक्शन हुआ था डेढ़ सौ नंबर में, नब्बे के आसपास के लोगों में। तो अब आप देखोगे अभी का अनुमान लगाओगे तो अगर आप सौ नंबर का पेपर होगा तो यहाँ पे आप, अब कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है भाई, तो सत्तर से अस्सी नंबर के बीच अगर आप लाओगे तब आप सेफ रहोगे अनुमानित। अब पेपर के लेवल के ऊपर डिपेंड करता है ये कि पेपर कितना सरल आ रहा है, जितना पेपर सरल आएगा उतना ये कट ऑफ का नंबर बढ़ जाएगा, ठीक है। पेपर कितना सरल आ रहा है, किस तरीके से सवाल आ रहा है, वो डिपेंड करेगा, तो उसके आधार पे है। तो ये सब चीज़ें जो है एक्सपेक्टेड हैं अभी, है ना। पुरानी योजनाएं काम आएंगी कि नहीं आएंगी? पुरानी योजनाएं देखो, जैसे कि मनरेगा है, वो तो फिक्स है ना भाई, मनरेगा में कोई बदलाव थोड़ी, उसको थोड़ी बदल देगा। अब जो कांग्रेस सरकार की योजनाएं थी वो यहाँ पर नहीं पूछी जाएंगी, जैसे कि राजीव गांधी किसान न्याय योजना है, है ना। तो बहुत सारी योजनाएं जो कांग्रेस सरकार की थी, अब चूंकि सरकार बदल गई है तो वो योजनाएं नहीं आएंगी, है ना। तो जो है ना, तो जो वर्तमान की जो योजनाएं हैं, जो इकोनॉमिक सर्वे में जो वर्तमान योजनाएं हैं, उन चीज़ों को ऐड किया जाएगा, बहुत पुरानी योजनाओं को या कांग्रेस सरकार की योजनाओं को डिलीट किया जाएगा। लेकिन राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन जो इसका बेस है, तो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन थोड़ी चेंज हो जाएगा, बिहान जो है वो। और जो स्व सहायता समूह वाला जितना डिटेल आप पढ़े हो, जितना डिटेल मैंने पढ़ाया है आपको, वो चेंज नहीं होगा, वो सेम रहेगा, वो वो नहीं बदलेगा। कुछ कुछ योजनाएं नई ऐड होंगी। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, वो भी बदलने का चांसेस उसको बहुत कम है। तो जो फिक्स है, जो अभी तक चली आ रही वो योजनाएं नहीं बदलेंगी, कुछ और योजनाएं आएंगी, कुछ योजनाएं डिलीट होंगी। वो ठोस क्या होगा वो सिलेबस आने के बाद ही पता चलेगा। कोई कंफर्म सिलेबस तो डिस्क्लोज नहीं किया गया विभाग के साइड से अभी। बिना ठोस जानकारी के कोई चीज़ बताना मैं सही नहीं समझता हूँ, इसलिए मैं उस पर कोई ज़्यादा बात नहीं करूँगा। हाँ, इतना जरूर बोलूँगा आपको कि कुछ योजनाएं डिलीट होंगी पुरानी, कुछ नई योजनाएं जुड़ेंगी। इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि जितना भी पुराना चीज़ पढ़े हो आप वो सब चीज़ बेकार हो जाएगा, कुछ बेकार नहीं होगा। अस्सी परसेंट चीज़ें सेम रहेंगी, अस्सी परसेंट चीज़ें जो योजना पिछला चीज़ पढ़े हो आप वो सब काम आएगा। हाँ, कुछ चीज़ें जो है वो नहीं पढ़नी पड़ेगी आपको, लेकिन जो पुराने स्टूडेंट जो उन्होंने पढ़ के रखा है सारी चीज़ों को, जो मेहनत करते आए हैं इतने दिन तक, उनको इसका फ़ायदा मिलेगा, ये तय है। चाहे कुछ भी हो जाए उनको फ़ायदा मिलेगा। तो बिल्कुल निराश होने की, हताश होने की ज़रूरत नहीं कि पहले पढ़ के रख लिया अब काम नहीं आएगा। आएगा काम, वो सब काम आएगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपको एक्स्ट्रा ऐड करनी पड़ेंगी, एक्स्ट्रा पढ़नी पड़ेंगी, ये जरूर बात सही है। तो पुरानी योजनाएं बिल्कुल काम आएंगी, नई योजनाएं कुछ और है जो इकोनॉमिक सर्वे जो प्रशासनिक प्रतिवेदन में दिया हुआ है वो ऐड करवा देंगे अपन। नया बैच इसके बारे में, तो नया बैच अब आप जानते हैं कि ये जो बैच है वो पहला जो पिछला हम लोगों ने स्टार्ट किया था, मैंने और अमरदीप सर ने यहीं से सफ़र की शुरुआत की थी कि हम लोग अलग अलग चैनल पे पढ़ा रहे थे, उसके बाद हम लोग साथ आए थे और एक साथ एप्लीकेशन बनवा के C G P S C knowledge application पे हम लोगों ने क्लास लिया था। तो वो फिर से तीन चार दिन के अंदर आपको नया बैच देखने के लिए मिलेगा, जिसमें हम लोग दोनों जो है ग्रामीण विकास आजीविका और ये सारे पोर्शन को आपको जितना भी नए अपडेट्स के साथ कवर करवाएंगे। तो तीन से चार दिन में आप telegram channel से जुड़े रहिए, वहां पर आपको नए बैच का अनाउंसमेंट मिलेगा और हम दोनों मिलकर बेहतर से बेहतर कंटेंट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। जैसे आप शुरू से देखते आए हैं, आप जो भी स्टूडेंट नए जुड़ रहे हैं वो देखिए कि दो हज़ार इक्कीस के आसपास मैंने पूरा सिलेबस कोई बिना किसी चार्ज के प्रोवाइड करवाया है, पूरा फ्री में कंटेंट अवेलेबल है और पूरा विथ नोट्स, नोट्स के कुछ प्राइजेस थे बहुत कम में और उसमें भी पूरा अवेलेबल कराया। तो वो क्वालिटी आप देखिए कि कितना मेहनत किया गया था उस समय भी, उसी मेहनत और उसी डेडिकेशन के साथ यहाँ पर आपको नए बैच में यहाँ पे सारी सुविधाएं प्रोवाइड कराई जाएंगी एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। तो यही जानकारी मुझे आज के वीडियो में देनी थी। आपके कोई भी डाउट्स अगर होंगे तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। बाकी जी जी ये जो चीज़ें जानकारी अभी तक जो आई है मैंने आपको वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जुड़े रहिएगा चैनल से, आगे भी वीडियोज़ आएंगे इसके, तो आप वीडियो चैनल से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।